परमेश्वर बहुत महान है। हालेलुया, आमीन, आमीन। बोलिए, परमेश्वर मुझसे प्यार करता है। आमीन। अपनी सुबह की शुरुआत आप कैसे करते हैं? आमीन। सुबह जब आप उठते हैं, रात भर सोकर, आप जानते हैं कि परमेश्वर का आशीष रात भर आपके साथ रहता है। आमीन। मैं आपको सच कह रहा हूं, अगर ये आप महसूस करना शुरू कर दें कि उसका प्रेम क्या है, वो रात को भी सोते समय आपके साथ रहता है, वो निहारता है आपको। इसलिए Bible कहती है कि वो हमारे सिर के बालों की गिनती भी जानता है। आमीन। उसमें उसके प्यार को महसूस करिए, उसके प्यार में खो जाइए। मैं आपको सच कह रहा हूं, हर पल आप अपने जीवन में चमत्कार महसूस करेंगे। आमीन। Bible हमें बताती है, जब हम प्रभु के चरणों में आते हैं, जब हम उसके चेले बनते हैं, जब उसके भक्त बनते हैं, तो हमारे मन में एक असमंजस सा आता है कि हम क्या करें। पास्टर बोलते हैं कि परमेश्वर के राज्य में आगे बढ़ो, कैसे करें? आमीन। आज मैं आपको बताऊंगा कि परमेश्वर के राज्य में हमको क्या करना है। हालेलुया। सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आपको क्या करना है परमेश्वर के राज्य में? अगर आप परमेश्वर के राज्य में आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर आप परमेश्वर के राज्य में रहना चाहते हैं, तो आपको काम करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? आमीन, आमीन। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। हालेलुया। प्रभु क्या चाहता है? हालेलुया। मत्ती 20 उसका 1 और 2 पढ़िए जल्दी से, कोई बात नहीं करेगा इधर। मत्ती 20 उसका 1 और 2, मैथ्यू 20:1 और 2। परमेश्वर क्या चाहता है और परमेश्वर के राज्य में हमें क्या करना चाहिए? हालेलुया। चलिए पढ़िए।
स्वर्ग का राज्य किसी गृहस्वामी के समान है,
स्वर्ग का राज्य किसी गृहस्थ के समान है।
जो सवेरे निकला कि अपनी दाख की बारी में मजदूरों को लगाए।
हाँ, आमीन, हालेलुया। वो परमेश्वर जब आपको सुबह देखता है तो कहता है मेरा बच्चा काम करे। एक गृहस्थ के समान है, एक स्वामी के समान है परमेश्वर का राज्य, और वो चाहता है कि मेरा बच्चा काम करे। आमीन। वो अपने घर से निकला कि मेरा बच्चा काम करे, कि मजदूरों को मजदूरी दे। Praise the Lord, hallelujah, आमीन।
वो चाहता है कि आप यूं ही जीवन ना बताएं, आपको जो परमेश्वर ने आशीषित जीवन दिया है, आपकी आत्मा को नया किया है, आपके मन को नया किया है परमेश्वर ने। Praise the Lord. वो चाहता है कि आप उसके राज्य में आगे बढ़ें। कितने लोग उसके राज्य में आगे बढ़ना चाहते हैं? कितने लोग चाहते हैं कि उसका राज्य मुझ में रहे, मैं उसके राज्य में रहूं? आमीन। तो Bible क्या कहती है कि वो चाहता है कि काम करें, मजदूरों को लगाएं। अगला पढ़िए, दूसरा।
उसने मजदूरों से एक दिनार रोज पर ठहराया और उन्हें अपनी दाख की बारी में भेजा।
Praise the Lord, hallelujah. उसने मजदूरों को लिया और 1 रुपया 1 दिनार के एवज में उसे मजदूरी दिलवाई। Praise the Lord. Problem क्या होता है? प्रभु क्या चाहता है कि मेरा बच्चा काम करे। दो चीजें हैं यहां पर, पैसा भी है और काम भी है। हालेलुया। हमें किसे देखना है? हमें किस तरफ देखना? हमें अपनी तवज्जो किस तरफ देनी है? काम की तरफ। यहां पर कुछ मजदूर थे जिन्होंने काम किया, उनको 1 रुपया रोज की दिहाड़ी पे उसने रखा। फिर 12 बजे कुछ मजदूर मिले, उनको भेजा। फिर 3 बजे कुछ मजदूर, फिर 5 बजे कुछ मजदूर मिले, उनको भेजा। और जब 6 बजे शाम को पैसा देने का आया, तो जो 12 बजे आया था, जो 3 बजे आया था, जब उसको 1 रुपया मिला, जो 5 बजे आया उसको भी 1 रुपया दूंगा, मेरी इच्छा है, लेकिन जो आपसे मैंने वादा किया वो तो मैं आपको दे रहा हूं। Hallelujah, praise the Lord. जो 12 बजे आया, जो 3 बजे आया, उसके मन में शांति थी, क्योंकि वो पैसे को नहीं देख रहा था, वो काम को देख रहा था। लेकिन जो 9 बजे आया था, जिसके संग 1 रुपया बंधा हुआ था, वो काम को नहीं देख रहा। उसके राज्य में नहीं है अंधेर। Praise the Lord. आप उसके लिए काम करेंगे। हो सकता है आप अगर कहीं नौकरी करते हैं, आपके बॉस के आपने 20 दिन काम किया और आपने 10 दिन छुट्टी ले ली, वो 20 दिन का पैसा भी नहीं देगा। Praise the Lord. लेकिन मेरा परमेश्वर, मैं आपको बताऊं, अगर आप परमेश्वर के राज्य में काम करोगे, वो आपको खाली नहीं छोड़ेगा। वो आपको खाली नहीं छोड़ेगा, वो आपको मांगने से ज्यादा देगा। Praise the Lord. आप नहीं जानते उसके सामर्थ्य को। हालेलुया। हमें करना है, हमें बोना है। आप मुझे जो 20 गुना दे रहे हैं वो संसारिक काम के लिए दे रहे हैं। मेरा काम यह है कि जो आदमी नरक जा रहा है उसको उठा के स्वर्ग लेकर जाऊं। आमीन। कौन सा काम बड़ा है? Praise the Lord. किसी भाई को स्वर्ग का रास्ता दिखाना। हेलो, आप नरक में हैं और आपका सुसमाचार उसको उठा के स्वर्ग में लेकर जाएगा।
Praise the Lord. जिस दिन आपने वचन, आपके जीवन में वचन क्यों काम नहीं कर रहा? क्योंकि आप उसे समझ नहीं रहे हैं। 13:18 निकालिए, मत्ती 13:18, कि मुझे किस रास्ते पर जाना है। मुझे सिर्फ उसी रास्ते पर जाना है जो मुझे परमेश्वर ने बताया है। जिस दिन आपने ये सोच लिया, जिस दिन आपने एक गांठ बांध ली, जो परमेश्वर ने कहा है मुझे वही करना है, जो परमेश्वर ने लिखा है मुझे वही करना है, जिस दिन आपने ये समझ लिया, मैं आपको बोल रहा हूं परमेश्वर का सामर्थ आपके जीवन में काम करेगा। Praise the Lord. वो क्या कहता है कि जो कल्पनाएं मैं तुम्हारे विषय में करता हूं उन्हें मैं जानता हूं कि वे हानि की नहीं है वरन कुशल ही की हैं। आमीन। विश्वास करिए मेरे भाई मेरी बहन, आपको जीवन देने वाला परमेश्वर है, अपनी आत्मा आप में डालने वाला परमेश्वर है। जो योजना है वो आपके लिए बना रहा है, वो हानि की नहीं है, कुशल की है, लाभ की है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए उसका काम करिए। हम सब कुछ करते हैं लेकिन उसी का काम नहीं करते। हमारा सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि हम उसका काम नहीं करते और हम चाहते हैं उससे सब कुछ। अपने दिल पे हाथ रखिए, क्या प्रभु काम करते हैं? क्या मजदूर हैं प्रभु के? क्या मजदूर हैं प्रभु के? क्या आपने सोचा है कि मैं आज प्रभु को महिमा दूंगा? क्या आपने कभी प्रार्थना की है कि परमेश्वर मेरे शरीर से, मेरे जीवन से तेरी महिमा हो? आमीन। Praise the Lord. वो कहता है भजन संहिता 91:15, वो कहता है कि मैं जान गया हूं और मैं उसकी महिमा बढ़ाऊंगा क्योंकि वो मेरे नाम को जान गया है। आमीन। कभी मैंने सोचा है कि मैं अपने परमेश्वर की महिमा बढ़ाऊंगा? आज मैं अपने पड़ोसी को बताऊंगा कि मैं उद्धार पा चुकी हूं, आज मैं कौन हूं मेरे यीशु की बदौलत। आज आपने किसी को स्पेशल फोन किया हो कि नहीं मैं आज बताऊंगी कि मेरे यीशु ने मेरे लिए क्या किया है, कभी कहा है आपने? आमीन। महिमा बढ़ाना है, वो आपकी महिमा बढ़ाने के लिए है। उसने अपने इकलौते पुत्र को आपकी महिमा के लिए बलिदान कर दिया।
Praise the Lord. आप नहीं जानते कि परमेश्वर की अद्भुत योजना आपके लिए, अद्भुत, आप सोच नहीं सकते हैं। आप अपने जीवन में असफलता का कारण आप खुद हैं, क्योंकि आप परमेश्वर की इच्छा से नहीं चल रहे हैं। अगर आप परमेश्वर के अनुसार चलें, मैं आपको चैलेंज करता हूं, आपका हाथ कोई नहीं पकड़ पाएगा, कोई नहीं पकड़ पाएगा आपका हाथ। लेकिन आप उसकी योजनाओं को जानना नहीं चाहते। कभी आपने घुटने टेके और बोला कि प्रभु ईश्वर मुझे अपनी योजना के बारे में बताएं, बताइए मेरे पिता, जो आपने मुझे ये जीवन दिया, मुझे क्या करना है। ये लड़कियां बैठी हुई हैं, इनकी शादी होने वाली है। आप जब अपने ससुराल में जाएंगी तो आप पूछेंगी नहीं अपने सास से कि मैं आप चलिए आपके घर में आ गई हूं, अब मुझे क्या करना है? पूछेंगे कि नहीं पूछेंगे? तभी तो आप रह पाएंगे वहां पर शांति से, इज्जत से, क्योंकि मैं अब आपके घर में आई हूं। हेलो, मैं अब आपके घर में आई हूं, अब मैं क्या करूं? आंटी, माँ, मम्मा, mummy, whatever you ask, aunty तो नहीं कहेंगी हाँ के ना। Praise the Lord. उस पिता ने आपको अनंत काल का जीवन दिया है। उससे पूछिए कि मैं प्रभु अभी तेरे राज्य में आई हूं, मैं क्या करूं, मैं अपना जीवन कैसे बिताऊं, मैं अपना समय कैसे बिताऊं। एक बहुत बड़े पास्टर हो चुके हुए हैं साउथ अफ्रीका के, pastor Haley. Praise the Lord. पता वो क्या करते थे? हर काम के लिए परमेश्वर से पूछते थे। ये मैं भी करता हूं। जब मैंने उनका ये सुना, उनकी गवाही सुनी, तो मुझे बहुत खुशी हुई कि यही काम मैं भी करता हूं। वो क्या करते थे, मान लो उनको बाल कटाने हैं, मान लो उनको बाल कटाने हैं, तो वो पूछते थे कि परमेश्वर मुझे बताइए मैं किस नाई के पास जाऊं जिसको तूने चुना है, जिसको मैं सुसमाचार सुनाऊं और तू उसका उद्धार करे। पता मैं किसके पास जाऊं, मुझे बता। और वो प्रार्थना करते थे। आपको पता है हमारा परमेश्वर बात करने वाला परमेश्वर है, बोलने वाला परमेश्वर है। Praise the Lord, hallelujah, आमीन। और जब वो जाते थे एक दुकान के पास, कोई आवाज नहीं आती थी। दूसरी दुकान से गए, नाई की दुकान से, कोई आवाज नहीं आई। तीसरी, चौथी, पांचवी दुकान से जा रहे हैं, और तब परमेश्वर उसे बोलता था, ये आदमी है जिसको मैंने चुना है। और वो वहां पर गाड़ी रोककर उससे बाल कटाता था और उसको सुसमाचार सुनाता था और उसका उद्धार होता था। आमीन।
क्योंकि हम अपने में लगे रहते हैं। आज मैं इससे ये लूंगा, आज उससे वो लूंगा, आज मैं यहां काम करूंगा, 15, 20, 25 हजार यहां से लूंगा। आप कभी सोचते ही नहीं कि परमेश्वर मैं किसके लिए सुसमाचार सुनाऊं। मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप परमेश्वर के लिए नहीं जी रहे हैं तो आपका जीना व्यर्थ है, व्यर्थ है संडे आना। आप ये मत समझिए कि मैंने यहां वर्शिप कर ली और बजा लिया और उसके बाद कुछ बोल लिया और मैंने अपनी ड्यूटी अदा कर ली। I am sorry. जब आप जाएंगे ना तो हो सकता है परमेश्वर बोले कौन है आप, कौन है आप? अरे मैं आपके चर्च में वर्शिप करता था, मैं वर्शिप करती थी, मैं नहीं जानता आपको। वो किनको जानता है? जो उसके लिए मजदूरी करते हैं। आमीन। क्योंकि उसने आपके लिए योजनाएं बनाई हैं, उसने आपके लिए योजनाएं बनाई हैं। मत्ती 21 1 2 3 4 5 पढ़िए। मैथ्यू 21 1 to 5।
जब वे यरूशलेम के निकट पहुंचे और जैतून पहाड़ पर बेतफगे के पास आए तो यीशु ने दो चेलों को ये कहकर भेजा, सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा, उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ।
हाँ हाँ
यदि तुम से कोई कुछ कहे तो कहना कि प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वो तुरंत उन्हें भेज देगा।
आगे। हाँ
ये इसीलिए हुआ कि जो वचन भविष्यवक्ताओं के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो।
हाँ
सिय्योन की बेटी से कहो, देख तेरे राजा तेरे पास आता है, वो नम्र है और गधे पर बैठा है, वरन लादू के बच्चे पर।
हाँ, Hallelujah, praise the Lord. यहां पर क्या हुआ, जब यरूशलेम में विजय यात्रा के लिए जा रहे थे यीशु मसीह, और वहां पर एक गांव था जहां पर एक गधा और उसके बच्चा बंधा हुआ था। यीशु मसीह ने अपने चेलों को भेजा कि जाओ लेकर आओ, उनको लेकर आओ और मैं उस गधे को लेकर आऊं। Praise the Lord, hallelujah. और वो गधा वहां पर बंधा हुआ था। ध्यान दीजिए, हेलो, आज कई गधों की बुद्धि खुलने वाली है, कई गधों की बुद्धि खुल जाएगी आज। Hallelujah, praise the Lord. ये जो गधा बंधा हुआ था, आपको पता है, इसके लिए 550 साल पहले परमेश्वर ने भविष्यवाणी कर दी थी। ये जो गधा बंधा हुआ था, आप तो इंसान हैं, आप तो इंसान हैं। हेलो, ये जो गधा बंधा हुआ था जिसको यीशु मसीह ने अपने चेलों के द्वारा बुलाया, उसको 550 साल पहले, यीशु के आने से 550 साल पहले उसके लिए परमेश्वर ने योजना कर दी थी, बता दिया था। जकरिया 9:9, जकरिया 9:9, हे सिय्योन बहुत ही मग्न।
हे सिय्योन, हे सिय्योन, बहुत ही मगन हो, हे यरूशलेम जय जयकार कर, क्योंकि तेरा राजा तेरे पास आएगा।
हाँ बोल, जल्दी पढ़ो।
वो धर्मी और उद्धार पाया हुआ है, वो दीन है और गधे पर वरन गधी के बच्चे पर चढ़ा हुआ आएगा।
Praise the Lord, hello, आमीन। परमेश्वर ने उस गधे के लिए योजनाएं बनाई थी जिस गधे पर यीशु मसीह चढ़ा। आप तो फिर भी इंसान हैं, लेकिन गधे पर यीशु मसीह कैसे चढ़ पाया? क्योंकि गधे ने इंतजार किया, उसने विश्वास किया कि मेरा राजा आएगा और मुझ पर बैठेगा। आमीन। परमेश्वर ने आपको चुना है, आपके लिए योजनाएं बनाई हैं। इफिसियों 2:10, इफिशियन 2:10, इफिसियों 2:10, क्योंकि हम उसके बनाए हुए और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं जिन्हें परमेश्वर ने हमारे लिए करने के लिए तैयार पहले से किया है।
हालेलुया।
हम उनके लिए बनाए गए हैं जो परमेश्वर ने हमारे लिए सजा है। हमारे लिए परमेश्वर ने सजा है। आज से 20 साल पहले मैं नहीं जानता था कि मैं पास्टर बन जाऊंगा, मैं नहीं जानता था। 17-18 साल पहले परमेश्वर ने मुझे चुना। मुझे नहीं पता था, मुझे प्रार्थना करनी नहीं आती थी, मुझे प्रार्थना करनी नहीं आती थी, मुझे Bible पढ़नी नहीं आती थी। मैं रोता था, घुटने टेकता था। जब कलीसिया में जाता था तो मैं अपनी पत्नी से बोलता था कि मेरे बेटे को मुझसे दूर करो, अभी 2 घंटे मैं किसी का नहीं हूं। और 2 घंटे मैं परमेश्वर के उसमें रहता था कि परमेश्वर मुझसे बात करे, मुझसे बात करे। जिस चर्च में जाता था वो इंग्लिश चर्च था, मुझे थोड़ी बहुत इंग्लिश समझ में आती थी, थोड़ी बहुत नहीं आती थी। तब भी मैं बैठता था, पैसे नहीं थे, पैदल जाता था, बूट फटे हुए थे, कोई संडे मैंने मिस नहीं किया, जाता था, मांगता था परमेश्वर मुझे बात कर, मैं कुछ समझना चाहता हूं। Praise the Lord, hello. मुझे कुछ नहीं आता था। मैं 7-7 घंटे प्रार्थना करता था, दिन में 4 घंटे, रात को 4 घंटे, रात को 3 घंटे, 7 घंटे पूरे 24 घंटे में प्रार्थना करता रहता था। 17-17 दिन में उपवास रखता था।
परमेश्वर कहता है काम करो, प्रार्थना में काम करो। आप प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना में काम करो। आप उपवास करते हैं, उपवास में काम करो। उपवास में काम करो। उपवास किसके लिए है? सिर्फ भूखा रहने के लिए नहीं है। क्या आपने सोचा कि मैं एक टाइम आज नहीं खाऊंगा, 40 दिन में एक टाइम खाना नहीं खाऊंगा, बस परमेश्वर खुश हो जाएगा? नहीं। उपवास में काम करो, अपने ऊपर काम करो, अपने को दीन करो, अपने को नम्र करो, अपने को प्रभु के योग्य बनाओ। उससे मांगो कि तेरी आवाज मैं सुन सकूं। Praise the Lord. प्रार्थना में काम करो, प्रार्थना में काम करो, अपने लिए मांगो कि मैं कहां तेरी सेवा करूं, मुझे बता आज मैं किसके पास जाऊं। मत मांगो कि मुझे रोटी दे, मैं 5,000 कमाती हूं या 6,000 कमाऊं, मैं 10,000 कमाता हूं, 12,000 कमाऊं। अरे नहीं, मैं कहां जाऊं तेरे लिए, मुझे बता कौन सा रास्ता है, मुझे बता, मुझे बता, मुझे बता, मुझे बता, मैं किसको सुसमाचार सुनाऊं। तूने आत्माएं रखी हुई हैं, तूने कहा है कि फसलें तो बहुत हैं लेकिन मजदूर कम हैं। तूने अपने चेलों से कहा था मैं मजदूर बनना चाहती हूं, मैं मजदूर बनना चाहता हूं, मुझे मजदूर बनना है। Praise the Lord. मुझे यूं ही नहीं जीवन जीना है। जिसलिए परमेश्वर ने आपको चुना है वो हमें वो काम करना है। आपको प्रार्थना करनी नहीं आती, आपको मांगना नहीं आता है। ये मेरा जीवन मेरा नहीं है। आज मैं मर जाऊं क्या होगा? मैं क्या बायोडाटा लेकर परमेश्वर के सामने जाऊंगा कि मैंने ये किया है? कल को मेरे आगे जो लगे होंगे वो कहेंगे हमने 1000 आत्माएं जीती, हमने भूखों को खाना खिलाया, हमने नंगों को वस्त्र दिए। क्या होगा आपके पास जवाब? आपने क्या दिया है? पूछेगा प्रभु, आपको मुकुट चाहिए, आपने क्या किया है? आपने क्या किया धरती पर? आपने सिर्फ यही प्रार्थना की है कि परमेश्वर मुझे आपने चुना है, मेरे कर्जे माफ कर दो। आपने यही प्रार्थना की कि परमेश्वर मुझे मेरा बंगला बन जाए। आपने सिर्फ यही प्रार्थना की मेरे बच्चे अच्छे पढ़ जाएं, मेरा घर मुझे मिल जाए। आपने कोई भी प्रार्थना परमेश्वर के लिए की है कि परमेश्वर मैं तेरे काम आऊं? आप जानते हैं आप कौन हैं? आप परमेश्वर के खरीदे हुए हैं। और जैसे जैसे ही आप परमेश्वर का काम करते जाएंगे, आप मूल्य चुकाते जाएंगे। तब भी पूरा मूल्य नहीं चुका सकते आप।
नहीं चुका सकते। कितने लोग प्रार्थना करते हैं यहां पर? हाथ उठाइए, कितने लोग प्रार्थना करते हैं? Praise the Lord. कितने लोग अपने पड़ोसियों से, अपने दोस्तों से प्यार करते हैं? हालेलुया। उस दिन मैं अंकल पीजी वरीज का सुन रहा था, बड़ा अच्छा उन्होंने बात कही मुझे। आप चाहते हैं कि आप लगातार प्रार्थना करें? कितने लोग चाहते हैं कि मैं लगातार प्रार्थना करूं? प्रेज the Lord, प्रार्थना में रहूं। हालेलुया। एक पेज लीजिए, एक पेज ऐसा ले लीजिए, इतना बड़ा एक पेज लीजिए, सफेद कागज लीजिए। हालेलुया, सिंपल सा। हालेलुया। इससे बड़ा लीजिए पेज। हाँ, फाड़ के दो, फाड़ के दो। अब फाड़ने में भी तो कंजूसी करोगे। हाँ चल देख। हालेलुया। ये पेज है, ये आपने पेज लिया। Praise the Lord. आप प्रार्थना करना चाहते हैं परमेश्वर से? आप परमेश्वर का काम करना चाहते हैं? ये एक काम है। Praise the Lord. ये काम करके आप मुक्ति नहीं, अरे यार चलो इतना ही काम बहुत है। इसमें उन 10 लोगों के नाम लिखिए जिसके लिए आप चाहते हैं कि उनका उद्धार हो। इसमें 10 लोगों के नाम लिखिए। हो सकता है आपके रिश्तेदार हो, आपकी पत्नी हो, आपका पड़ोसी हो, आपका चर्च में कोई भाई हो जो कमजोर हो, आपका पता हो, कोई भी हो, उसके 10 नाम लिखिए इसमें। Praise the Lord. इस पेज पर 10 नाम लिखिए उन लोगों के जिनका उद्धार नहीं हुआ, जिनको आप नर्क से स्वर्ग में लेके आना चाहते हैं। Praise the Lord. और एक डेट करिए, आज डेट है 3 तारीख, बांधिए। और एक करिए कि नहीं, मैं 25 दिसंबर तक रोज प्रार्थना करूंगा और प्रार्थना करूंगा कि मैं 25 दिसंबर तक ये दसों दस भाई उद्धार पाएं। अपना एम बनाइए। आप बोलेंगे मेरे पास काम नहीं है, आपके पास बहुत काम है। आप काम करने वाले बनिए। Praise the Lord, hallelujah. फिर दूसरा पेज लीजिए एक, हालेलुया, उसमें भी 10 पॉइंट बनाइए। हेलो, उसमें भी 10 पॉइंट बनाइए और अपने बारे में लिखिए कि आप में क्या क्या 10 कमियां हैं, आप में 10 कौन कौन सी कमियां हैं लिखिए कि मुझ में ये कमी है, घमंड है, मुझ में व्यभिचार है, मुझ में आलस है, यस, मैं दूसरों की निंदा करने में मुझे मजा आता है। लिखिए और प्रार्थना करिए कि परमेश्वर से मांगे कि परमेश्वर मुझ में से ये निकल जाए, मैं पूरी तरीके से आजाद हो जाऊं। Hallelujah, praise the Lord. प्रभु से मांगिए। आप 24 घंटे प्रार्थना कर सकते हैं। अपना बोझ बढ़ाइए। अगर आपका पड़ोसी प्रभु को नहीं जानता है तो उसको बोलिए, अगर उससे बोल नहीं सकते तो उसके नाम से बात करिए प्रभु से। आपके अंदर बोझ होना चाहिए। करिए प्रार्थना, दिल से प्रार्थना करिए। हालेलुया। जो स्थान मुझे दिया है परमेश्वर आपने, जो मुझ पर कृपा की है मेरे भाई पर भी कर। हालेलुया। और अगर किसी का आपने दिल दुखाया है, किसी को धोखा दिया है, प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, पश्चाताप कर लीजिए, पश्चाताप कर लीजिए। अंतिम समय है। मत समझिए कि परमेश्वर कुछ नहीं करेगा, मत समझिए कि परमेश्वर अरे थोड़ा बहुत चलता है। नहीं, प्लीज जाग जाइए। जागने के लिए कह रहा था यीशु मसीह गतसमनी के समय में अपने चेलों को, जागो। आज भी लोग सो रहे हैं, किसी को धोखा देके सो गए हैं, झूठ बोलकर सो गए हैं, व्यभिचार करके सो गए हैं, किसी को झूठा वादा करके सो गए हैं। जागो, यीशु कहता है जागो, क्योंकि अगर आप नहीं जागेंगे और आप अंगीकार नहीं करेंगे, आप महसूस नहीं करेंगे, आप परमेश्वर के सामने पश्चाताप नहीं करेंगे कि नहीं मैंने गलती की है, मैंने किसी का 2 रुपए भी खाया है, वो भी बहुत बड़ा है। मत समझिए कि किसी का 2 रुपए तो खाया है मैंने यार, नहीं, 2 रुपए भी है। किसी का लिया है उसको दीजिए। आप जानते हैं आप किसके विरुद्ध पाप कर रहे हैं? परमेश्वर के विरुद्ध। उस आदमी के विरुद्ध नहीं कर रहे हैं, आप परमेश्वर के विरुद्ध कर रहे हैं। आप परमेश्वर से पंगा ले रहे हैं। और एक बार परमेश्वर आपके जीवन से हट जाएगा ना, आप कुछ नहीं कर, आप सिर्फ प्लानिंग करते जाएंगे, आज ये कर लूं, आज वो कर लूं, आज यहां जाऊं, आज वहां जाऊं, बस कुछ नहीं होगा। और एक चीज बता दूं मैं आपको, जिसके कान हो वो सुन ले। हेलो, मेरी तरफ देखिए। अगर कितने लोग हैं विश्वास करते हैं कि परमेश्वर ने मुझे चुना है?
कितने लोग चाहते हैं कि मैं सफल हूं? सफल होना चाहते हैं आप? Bible क्या कहती है? मैं आपको हल्का निचोड़ बताऊं मैं आपको। अगर परमेश्वर ने आपको चुना है और आप परमेश्वर की इच्छा से अपने जीवन को नहीं चला रहे हैं तो आप सफल नहीं हो पाएंगे। अगर परमेश्वर ने आपको चुना है अपने राज्य के लिए, अपने काम के लिए, और अगर आप उसका काम नहीं कर रहे हैं और संसार में सफल होने के लिए आप मेहनत कर रहे हैं, और अगर परमेश्वर ने आपको चुना है तो आप संसार में सफल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि परमेश्वर ने आपको अपने लिए चुना है। याद रखिए, आप परमेश्वर से ठट्टा मत करिए, परमेश्वर को धोखा मत दीजिए और भूल जाए कि परमेश्वर क्या देगा, कहां से देगा। हालेलुया। पिछले 18 साल से मैं सिर्फ प्रभु की सेवा कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ सुसमाचार सुना रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ वचन पे मनन हूं कर रहा हूं। और मैं समझता हूं प्रभु की बहुत कृपा है कि मुझे 3 टाइम का खाना आराम से देता है मुझे परमेश्वर। मैं अपने परिवार का पालन पोषण अच्छी तरीके से प्रभु की आशीर्वाद से कर रहा हूं, कोई कमी नहीं है। सीखिए मुझसे, समर्पित करिए अपने आप को प्रभु के चरणों में। हालेलुया। उस गधे के लिए 550 साल पहले परमेश्वर ने योजना बनाई थी और यीशु मसीह आया और उस गधे को खोला। जब वो गधा अकेला था तो कैसे खड़ा हुआ था? Praise the Lord. 21वां लगाइए, मत्ती 21 का 6, 7, 8। मत्ती 21, मैथ्यू 21, 6, 7, 8। पढ़िए बेटा।
चेलों ने जाकर जैसा यीशु ने उनसे कहा था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वो उन पर बैठ गया।
हाँ, फास्ट। Praise the Lord. जैसे ही यीशु ने चुना, जैसे ही यीशु ने उनको बुलाया, जैसे ही उनको चुना, हालेलुया, वो कैसे ही खड़ा होता, उस पर कपड़े आ गए। हालेलुया। और कौन बैठ गया? यीशु बैठ गया। Hello, praise the Lord. आगे पढ़िए जल्दी से।
तब बहुत से लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और अन्य लोगों ने पेड़ों से डालियां काट कर मार्ग में बिछाई।
आमीन। जो गधा जिसको कोई पूछ नहीं रहा था, प्रेज़ the Lord, अब जब यीशु मसीह उस पर बैठ गया तो लोगों ने अपने कपड़े बिछाना शुरू कर दिया, मार्ग में डालियां डालनी शुरू कर दी हैं।
जिस दिन यीशु आप पर बैठ गया ना मेरे बहन, हालेलुया, जो आपसे नफरत करते थे ना वो आपके पास आ जाएंगे। जिस दिन यीशु मसीह आप पर बैठ गया, जिस दिन यीशु मसीह आप पर बैठ गया, आपकी कीमत क्या होगी आप सोच नहीं सकते। Praise the Lord, hallelujah. इंतजार करिए और बैठिए कि यीशु मुझ पर आए। आमीन, हालेलुया। और अगर एक गधे के लिए परमेश्वर इतना सोच सकता है तो क्या आपके लिए नहीं सोच सकता है? आमीन। क्या आपके लिए उसने नहीं सोचा होगा? लेकिन गधे के जीवन में परमेश्वर की योजना क्यों पूरी हुई? क्योंकि वो इंतजार कर रहा था। अगर वो उस समय बंधा हुआ नहीं होता, अगर वो चला जाता, हेलो, आपके जीवन में परमेश्वर क्यों काम नहीं कर पा रहा है? क्योंकि आप परमेश्वर के अनुसार नहीं चल रहे हैं, आप अवेलेबल नहीं हैं। बोलिए मैं उपलब्ध हूं। बोलिए यीशु, यीशु, यीशु मसीह, मैं आपके लिए उपलब्ध हूं। मैं इंतजार कर रहा हूं कि आप मुझ पर आए, आप मुझे दिशा दें, क्योंकि मैं आपकी इच्छा के अनुसार चलना चाहता हूं। यही प्रार्थना करिए। हालेलुया। और मैं विश्वास कर रहा हूं, घुटने टेकिए, प्रभु आपको लेकर जाएगा, प्रभु आपको लेकर जाएगा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों प्रभु आएगा और आप पर बैठेगा। आमीन। ये उसका वादा है। हालेलुया। वो कहता है दूसरा इतिहास 16:9, मैं दोबारा पढ़ूंगा आपके लिए। दूसरा इतिहास 16:9 बहुत अच्छा वचन है ये। क्योंकि यहोवा की आंखें समस्त पृथ्वी पर फिरती रहती हैं। ध्यान से समझिए इस वचन को। हर पल वो आपको देखता है, हर पल। ये मत समझिए कि संडे का संडे वो आपको देखता है। हर पल वो कहता है क्योंकि यहोवा की आंखें समस्त पृथ्वी पर फिरती रहती हैं और जिनका हृदय संपूर्ण रीति से उसका है। अगर आपका हृदय, वो किसको देखता है? आपको देख रहा है, आपके दिल को देख रहा है, आपके दिल को देख रहा है। आप काम कर रहे हैं मान लीजिए कहीं, लेकिन आपका मन प्रभु में है। हालेलुया, आमीन। आप खाना बना रहे हैं लेकिन आपका मन प्रभु में है। हालेलुया। आप बर्तन मांज रहे हैं लेकिन आपका मन प्रभु में है। Praise the Lord. वो क्या कहता है कि अगर आपका मन प्रभु में है तो उसका सामर्थ आप में काम करेगा।
उसका सामर्थ आप में काम करेगा। Praise the Lord. उसका सामर्थ, हालेलुया, वो अपना सामर्थ आप में दिखाएगा। क्या था वो 12 साल की औरत? 12 साल की औरत जिसको लहू बह रहा था, जैसे उसने कहा कि मैं अगर यीशु के कपड़ों को छू लूंगी तो मैं चंगी हो जाऊंगी। जैसे उसने यीशु के कपड़ों को छुआ, छोर को छुआ, वो चंगी हो गई। और यीशु मसीह ने क्या कहा? कौन है जिसने मुझे छुआ, क्योंकि मेरा सामर्थ निकला है। आमीन। क्या निकला है? आमीन। आप नहीं चाहते कि आपके जीवन में परमेश्वर का सामर्थ बहे? आप नहीं चाहते कि जहां से गुजरे लोग आशीष पाएं? आप जिस पे हाथ रखते हैं वो चंगा हो जाए? आप जिसको कहते हैं वो मुर्दा जिंदा हो जाए? आप नहीं चाहते क्या? हालेलुया। यीशु में अपना मन लगाइए मेरी बहन, आपकी समस्या का समाधान है यीशु, उसमें अपना मन लगाइए। खाना खाते समय, बात करते समय, बच्चों को पढ़ाते समय यीशु, अपने अंदर यीशु को रखिए। परमेश्वर का सामर्थ आप में काम करेगा। हालेलुया। और कोई दूसरा काम नहीं है, और कोई दूसरा हल नहीं है। इतनी विपत्ति आ जाए, कोई परीक्षा आ जाए, अपने मन में यीशु को रखिए। संभालने वाला कौन है? यीशु। बचाने वाला कौन है? यीशु। हालेलुया। वो कहता है चाहे मैं घनघोर उसमें रहूं, भजन संहिता 23 का 4, चाहे मैं मृत्यु की छाया में रहूं। हालेलुया। भजन संहिता 23 का 6, 4, चाहे मैं घनघोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर चलूं तो भी हानि से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। आमीन। हालेलुया। अपने अंदर से डर को निकालिए मेरी बहन, संकेत अपने अंदर से संदेह को निकालिए। आज संदेह को निकाल के यहां से जाइए, आज संदेह को निकाल के यहां से जाइए। मेरा अच्छा होगा या बुरा? नहीं नहीं, आपका अच्छा ही होगा, आपका अच्छा ही होगा। चाहे आप अंधकार की छाया में जाएं, चाहे आप मौत की छाया में जाएं, तो भी यीशु आपके साथ है, तभी आपको जीवन मिलेगा, क्योंकि वचन कहता है। आज अपने अंदर संदेह निकालिए, डर निकालिए। नहीं, हालेलुया। अंगीकार करेंगे मेरे साथ? अंगीकार करेंगे? हालेलुया। बोलिए मैं यीशु का हूं, मैं आशीषित हूं, मैं परमेश्वर का आशीषित बच्चा हूं, मैं परमेश्वर का आशीषित हूं। मेरे जीवन में प्रभु की योजनाएं अच्छी हैं। मेरे बच्चों के जीवन में परमेश्वर की योजनाएं अच्छी हैं। मेरे धंधे में परमेश्वर का आशीष है। मेरे घर में परमेश्वर का आशीष है। मेरे बच्चों के अंदर परमेश्वर की बुद्धि है।
हालेलुया। मेरे जीवन में परमेश्वर की कृपा है। यीशु मसीह मेरे जीवन में काम कर रहा है। यीशु मसीह की योजना मेरे जीवन में सफल हो रही है। अंगीकार करिए। जो भाई सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अंगीकार करिए। अपने आप को अंगीकार करिए। अपने आप को बताइए कि मैं कौन हूं। मैं यीशु में आशीषित बच्चा हूं। यस लॉर्ड, मैं उसके लिए पैदा हुआ हूं। मैंने उसके लिए नया जन्म लिया है। Praise the Lord. अभी मैं मेरा नहीं हूं। अपने जीवन से सपने देखना छोड़ दीजिए। अपने जीवन में सिर्फ यीशु को रखिए, आपके सारे सपने पूरे होंगे। अपने सारे सपने पूरे होंगे मेरे भाई। उसने जो आपके लिए योजनाएं बनाई है ना, वो आपकी सोच से कहीं अच्छी हैं। आप चाहते हैं, हो सकता है आप चाहते हो कि अपनी बच्ची के लिए आपको राजकुमार चाहिए, लेकिन मैं बता रहा हूं कि उसने आपकी बच्ची के लिए अद्भुत आशीष रखा हुआ है। उसका बन जाइए, उसका बन जाइए, उसके लिए काम करिए, उसके लिए काम करिए, आज से काम करिए। जो कोई मिले उसे सुसमाचार सुनाइए, उसको बताइए प्रभु के बारे में, उसको अपनी साक्षी दीजिए। काम करिए, मजदूर बन जाइए। बोलिए मैं मजदूर हूं, आज से मैं प्रभु का मजदूर हूं, आज से मैं यीशु का मजदूर हूं। यस, 10 आदमियों को रोज आपको सुसमाचार सुनाना है। यहां से जाते समय, वहां से आते, कहीं भी जाइए, किसी भाई को लगे प्रभु से प्रार्थना करिए, मैं किससे सुनाऊं, मैं किसको बोलूं, मैं किससे बोलूं, मैं कहां से शुरू करूं, मुझे नहीं आता। यीशु का नाम लेना तो आता है आपको। यीशु ने जो आपके जीवन में किया वो तो बोलना आता है। हालेलुया। उसे बोलिए ब्रदर मेरा नाम अनिल है, ब्रदर मेरा, आप कौन है? मेरा नाम अनिल है। मैं आपको बताना चाहता हूं मेरे जीवन में यीशु मसीह ने काम किया। आमीन, प्रेज़ the Lord. मैं आपको बताऊं, हर आत्मा जो यहां से जा रही है ना, हर आत्मा दुखी है। हर आत्मा को यीशु चाहिए, हर आत्मा को। प्लीज, जिसने आपको सुसमाचार सुनाकर यहां भेजा है, आपका फर्ज है, आपकी ये ड्यूटी है कि आप दूसरों को लेकर आए। हालेलुया। अपने उस कर्ज को निकालिए। किसी भाई ने, किसी बहन ने आपको सुसमाचार सुनाया, यहां लेकर आया, आपकी भी ड्यूटी बनती है कि नहीं, मैं भी किसी को सुसमाचार सुना के कलीसिया लाऊं, उसका उद्धार करूं, उसके स्वर्ग में लेकर आऊं। Praise the Lord. यूं ही हमें जीवन नहीं जीना है, हमें यूं ही जीवन नहीं जीना है। यस लॉर्ड, अपने आप को एक अहद करिए, नहीं मुझे यूं ही जीवन नहीं जीना है, मुझे परमेश्वर का काम करते हुए जीवन जीना है। हालेलुया। अगर परमेश्वर का काम करते हुए मुझे कोई गाली देता है, उसे माफ करिए।
Praise the Lord. कोई बात नहीं, अगर आपने किसी को सुसमाचार सुना है, प्रभु का नाम लिया और उसने मान लीजिए आपको दो गलत शब्द बोले, कोई बात नहीं, उसे माफ करें, सॉरी भैया, सॉरी बहन, आगे चल जाइए। किसी मोड़ पर कोई और भाई होगा और बहन हो गई। हालेलुया। उसे बताइए यीशु कौन है। मैं आपको सच बोल रहा हूं, जिस दिन आपने मजदूर बन गए ना, उस दिन परमेश्वर स्वर्ग के झरोके खोल देगा। आप कहीं ना कहीं अटके हुए हैं, आप कहीं ना कहते हैं मेरा पूरा परिवार तो आया नहीं, मैं दूसरों को क्या बोलूं। आपने अपने परिवार को सुनाया ना, नहीं आ रहा है, छोड़िए, अगलों को सुनेंगे। Praise the Lord. आप कहीं अटके हुए हैं, अटकिए मत, शैतान आपको अटका देगा। अरे ये तो हो नहीं रहा है, वो कैसे होगा? जरूरी नहीं कि ये नहीं हो रहा था वो नहीं होगा। हेलो, जरूरी नहीं है कि आप एक इंटरव्यू में फेल हो गए तो दूसरे में पास नहीं होंगे, जरूरी नहीं है। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। ये जो KFC है ना, KFC जो चिकन का है, KFC वालों के बारे में जो मैंने सुना है, उसने 999 लोगों को अपनी थेरेपी, अपनी जो उस रेसिपी बताई थी, 999 लोगों को, और सबने रिजेक्ट कर दी। फिर उसने बताई 1000, जब 1000 हुआ उसको बताई, उसने एक्सेप्ट कर ली, और आज KFC पूरे वर्ल्ड में है। रुका नहीं वो दो के बाद कि दो को बताई, चार को बताई, अरे नहीं यार, फिर 20 को बताई, सबने मना करते, 25 को बताई, 100 को बताई, सबने कहा रह जाए, 200 को बताई, नहीं, उसका मोरल डाउन नहीं हुआ। इसलिए आप सुसमाचार सुनाइए। अगर 50 आदमी आपको मना करते हैं, कोई बात नहीं, मुझे मेरे यीशु पर घमंड है, यीशु का नाम सच्चा है और वो मेरे साथ है। Praise the Lord. मैं किसी को झूठ नहीं कह रहा हूं। वो स्वर्ग से जमीन पर आया और मर के जिंदा हो गया। वो स्वर्ग में यीशु के परमेश्वर के पास बैठा हुआ है। हेलो, इसलिए कभी संकुचित मत करिए। अपने बॉस को बताने से मत डरिए, बताइए। नौकरी से निकाल देता, कोई बात नहीं। प्रभु के लिए अगर आपको संसार से निंदा सहनी पड़ती है, धन्यवाद बोलिए, धन्यवाद बोलिए। भाई वचन कहता है धन्यवाद बोलिए। लेकिन आज से अपना काम करिए, आज से अपना काम करिए। Praise the Lord. क्योंकि मैं चाहता हूं अब हर संडे मैं चाहता हूं कि यहां पर 10 आत्माएं नहीं आएंगी। हालेलुया। मैं 10 कुर्सियां हर संडे लगाऊंगा नहीं, यहां पर 10 कुर्सियां खाली रहेंगी नए आदमियों के लिए। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं यह 10 आत्माएं रोज आएंगी, हर संडे आएंगी। हालेलुया। हम 10 आदमियों को मजदूर सुनाएंगे। Praise the Lord. आप मेरे साथ हैं कि नहीं है? आप मेरे साथ हैं कि नहीं है? हालेलुया। Praise the Lord. मैं अकेला नहीं हूं, मेरा परिवार मेरे साथ है। हालेलुया। आप लोग लाएंगे, आप लोग लाएंगे और यहां पर वो बैठेंगे और हम उनको प्रभु का सुसमाचार सुनाएंगे। हालेलुया। हम अकेले नहीं यहाँ पर। हमें परमेश्वर का राज्य बढ़ाना है, हमें परमेश्वर के राज्य में आगे बढ़ना है, हमें लोगों को नर्क से स्वर्ग में लेकर जाना है। Praise the Lord. और बहुत जरूरी है कि हम उसके नाम की महिमा करें। हालेलुया। Praise the Lord. आज का वचन आपने ग्रहण किया, परमेश्वर आपको आशीष दे। God bless you. Hallelujah, hallelujah.